नमस्ते मैं हूँ सुरेश कुमारे कलवे और आप देख रहे हैं बात सच है एक तैसुदा प्लानिंग के तैत LSE का मुद्दा अब मीडिया से पूरी तरह साप कर दिया गया है दो मेने तक गलवान पैंगोंग पर जो तनाव देश ने झेला है उसके इस तरह अचानक सांथ हो जाने पर कई सवाल खड़े होते है ऐसा दिखाने के कोशी से बहुत तेजी से हो रही है जैसे LSE पर सबकु सांथ हो चुका है मोदीजी ने सईदों के बरिदान का मान रख लिया है जबकि LSE की वास्त्रिक इस्थिती अभी भी बहुत ड्राने वाली है वहां सब कुछ पूरी तरह दुरुस्त नहीं हुआ है चीन फिर से किसी बड़ी साजिस्की फिराक में है और किसी भी पल यहां पर कुछ भी बड़ा घट सकता है हम आपको जरूर बताएंगे LSE पर आज की घड़ी कैसे हालात है साथ ये भी बताएंगे कि चीन गलवान घटी और पैंगोग तसों के इलाके में किस तरह का चकरव्यू रच रहा है पर उससे पहले दा हिंदू की इस रिपोर्ट का भी जानना जुरूरी है जिसने मोधी जिन्पिंग की दोस्ती में दरार डाल दी है जिससे पता चलता है कि कैसे जिन्पिंग ने दोस्ती की आर्बे भारत की पीट में चुरा घोपा है दरसल दा हिंदु ने सिन वायजन सिग रिपोर्ट के आदार पर खुलासा किया है कि गलवाद घाटी, पैंगोंग जील और एलेसी से लगे अने लाकों में चीन के कदम कई मैंनों की तैयारी के बाद उठाए गए थी यह तैयारी सिग जिन पिंग के आदेश के बाद की गई यह तैयारी इतनी रण निति के साथ की गई थी कि चिन ने एक साथ कई मोर्चो पर अपनी तादाद बढ़ा दी इसकी वज़े से चीन और भारत के भी जड़क हुई और इसमें 20 भारत जवान वीरगती को प्राप्त भारत को LAC से पीछे धकेल दिया जाए ताकि चीन की अधिकारिक सीमा के साथ इसे जोड़ा जा सके भारत और चीन के बीच गलवान घाटी में अलब कालीन समय के लिए बनाए गए बफर जोन को पेचिंग के LAC के ने दावे के साथ बनाया गया है जिससे LAC एक किसी पस्चि नहीं बदला है अगर कुछ बदला है तो वे भारत की मीडिया का ध्यान है जो विकास दूबे को महिमा मंडित करके और राजस्थान में गैलाउस सरकार के मूतने चाटने की कानी सुना कर टाइम पास करा रही है हमारे पास इस बात की ठोस जानकारी है कि LAC पर चीनी से ना क खबर दो दिनों तक चला कर एक जजज के रूप में खुदी भारत की विज़ा का जज्जमेंट डे दिया लेकिन हकीकत यह है कि पैंगोंग जीले लागे में चीनी से ना बले ही फिंगर पोर से पीज़े हट गई हो लेकिन वे अभी भी फिंगर पाच पर जमी हुई है खा आने वाली बात यह है कि चीनी से ना अब और पीछे जाने के लिए रजमंद नहीं है जबकि इसके उलट भारते से ना फिंगर तीन और चार के बीच मोजूद थी जो आज फिंगर दों के पास आ गई है अब जो लोग यह कहते हैं कि चीन भारत की कोई जमीन नहीं कब पास इसका मालिक अनाक नहीं है वे शिरीप दावेदार हो सकते हैं मगर चीन ने अगर नो मैंस लेंड जोन के छे किलोमेटर पर अपनी से ना तयनात कर दी है और वे कुछ महीनों या सालों तक वहाँ टिकर रहता है फिर चीन खुद को उसका मालिक गोशित कर देगा इसके हथकंडों से उसने भारत की सेटों किलोमेटर भूमी कब जाई है यह समझने में किशी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि नो मैंस लेंड के 6 किलोमेटर इलाके का चीन फिलाल मालिक बन चुका है अब चीन का अगला कदम फिंगर फोर से फिंगर एक तक के इलाके को नो मैंस जिस पर आज भारत सेना तैनात है पियेम मोदी आगर यह कहते है कि चीन हमारी सिमा में नहीं आया है यह पूरण त्या सही है पर जिस जमीन पर चीन सेना आई है वे उनकी भी नहीं है उस जमीन का भारत भी उत्राई दावेदार है जित्रा की आज चीन है इसलिए जनता को उन भूमती दोस्तो जै जवान जै किसान जै हिंद बंदबात्रम।